नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आपको दुनिया से उठाना चाहता है इस नाम का इंशान ज्या दोसों आप इन पर इतना भरुशा कर रहे हैं इतना यकीन कर रहे हैं लेकिन दोसों आपको इस बात की कानों कान खबर नहीं है कि इनके मन में आ आपको शत्र को हुजाना है जो कि आपकी जुनकाल में आपको कहीं के नहीं चुड़ेंगे जिए दोसों और बगवान श्रीकिष्ण ने भी यह बात कहीं है कि कभी भी अपने शत्रू पर दोबारा भरोशा ना करना क्योंकि जो दुश्मन है वो वही काम करेगा जो उने पशंद है एक बार मुँ में मीठा पूल देने शी उनका स्वभाव नहीं वदलता तो दोसों श्रमे रहते हो जाईए शावधान क्योंकि इस दुश्मन ने आपको पिछले कई श्रमियों से तंग करके रखा है आपने द खुशियां हासिल की है लेकिन दोसों अगर आप इन से अपनी खुशियों को नहीं बचा पाएंगे तो दोसों यह आपकी श्रम से बड़ी बेवकूपी होगी जया दोसों हम आप श्रमियों को बताते कि श्रमे रहते इस इंसान से आप अपने आपको बचा ले या फिर और लाई है आपकी इस जुनकाल की आपके घर परिवार की ही भलाई है चैश्य दोसों हम आप श्रम को बताते कि आखिर कब तक आप में इतने शारे दुखों को झेलते रहेंगी आपको भी तो जीने कधिकार है दोसों हम आप श्रमाप बहुती श्वक्षय और शाफ़ रह हैं लेकिन दोस्तों कुछ रोग एशिय होते हैं जो आपके कारियों से जलती हैं जो आपके वैवार से जलती हैं आपके चाल चिलन से जलती हैं और आप चाहकर भी उनके शाथ रह नहीं पाते हैं क्यों दोस्तों उनके अंदर आपके प्रति पहुती गलत भावनाई होती है ज तो दूसम्त विडियो में हं आप शवी को पशर भी मेठ्प chapters देंगे कि केश आप इस श्वेक्ती को Petit से निकाल सकते हैं। केश आप इनकी पहचान कर सकते हैं। कि आखिर य कहि क्यों व awakened कर रहा है या क्या चाहता है जिसन요 दोस्तों ये दुश्मन दोबारा आप शुभी की जुनकाल पर नाए इनके लिए आपको बहुत ही खाश मंतर बताएंगे और अपने जुनकाल को इस व्यक्ति से केसे बचा सकते हैं तो दोस्तों सभी जानकारें बहुत ही गहरी तरिकेशे गरागोचर के नुशार बनाए देखिए गा उस जो भी बहुत बोलेनाथ के सच्चे बख्ति इस वीडियो को देख रहे दोस्तों को एक प्यारा शवलाइक ज़रू करें और कमेंड बुक्श में सच्चे मत से लिख दें जैश हुआए दोस्तों बात करते हैं शुरूआत करते हैं बहुत बहुत अच्छे ग्यान से दोस्वं भगवान भूलेनात हमेशा अपने भक्तों शिया बात कहते हैं कि शिकायत बंद करो अपनी तरब देखो और जहां जहां तुम्हें दुख पैदा होता है खोजो गौर से तुम्हारे भीतर ही उसकी कारण मिलेंगे उन कारणों को छोड़ दो क्योंकि जिन अपने जुनकाल में शाग कर रहे हैं जो व्यक्ति आपको लगता है कि यह आपके शत्रु है या अप शी अच्छा होई निशकता फिर भी दोस्तों आप उनसे बात क्यों करते हैं आज यह उन्हें पने जुनकाल से निकालते क्योंकि आगे चलकर भी आपको धोखाई जया दोसों तो आए दोसों से के शाद बात करते हैं कि आखिर यह कौन व्यक्ति है जो आपको इस दुनिया से उठाना चाहता है कि दोसों चोर को खाशी और शंत को दाशी मुशिवत में डाल देती है प्यार देने शी बेटा बिगड़े भेठ देने शी नारी लोब देने जया दोसों गुन मिले तो गुरु बनाओ चित मिले तो चेला मन मिले तो मित्र बनाओ वरना रहो अकेला जया दोसों सबसे पहले दोसों आपको बता दें कि आप अपने जुनकाल में बहुत ही शपल इंसान बनने की सोच रखते हैं जो भी आपके मन में आते हैं दोसों कभी भी उन्हें मन में दबा कर नहीं रखते हैं आप अपने परिवार के शाथ बातों को तो शेयर करते हैं जो भी आप अपने जुनकाल में चाहते हैं लेकिन दोस्तों इनके शाथ शाथ जोगी आपके शगे शमंदी हैं जो भी आपके पास जाते हैं जो भी आपके दिल के क कि यह आपकी गलती है और उसे का दीकिए जहनकाल में यहीं से शुरुआत होती है। कि आपके बारे में जानता है। कि कि परकार की इंसान है। बहुत कुछ बहुत करने का प्रयाश करते हैं। और दोस्तों आप इन बातों को शमय शमय पर नजरन्दाज करते आ रहे हैं। दोस्तों याद किजिए कि पिछले शमयंतराल में भी आप शिवनकाल में एशिक कई लोग आए हैं। जो कि आपके शात रहकर आपको धोखा भी दिये हैं। और कोई एशा भी लोग है कि दोस्तों धोखा देने के बाद आपसे मिलने के यह बहुत ही प्रकार के कारवी कि हैं। कार भी वो लोक करते हैं और दोसों फिर आप अपने दिल को उनके आगे हार बेटते हैं तो दोसों यह आपकी सबसे बड़ी गलती है क्यों भगबान श्री किष्ण कहते हैं कि किम इसन भी इंसान को इन बातों का याद रखना है कि जो भी इंसान आपको जियों में कभी भी धोखा दिये हैं कभी भी आपको चल किये तो दोस्तों उस इंसान की आपको एक बार पहचान करना है और उनसे दोस्तों आपको दूर जाना है जिया दोस्तों उनसे बात भी आपको नहीं करना है जिसे तो दोस्तों आपको चती आपको नुक्शान होते हैं, तो दोस्तों आपको पुर्वियां कोई भी इंसान कि इन्मोशनल्स हो डोप कर आपको रिकार करने के लिए अब लेकर आपके पास आजते हैं तो उन्हें ना करने की हिम्मत आपके अंदर नहीं होती है लेकिं दोस्तों आप उनके पीछे की बात को जान भी नहीं करते हैं दोस्तों के बारेशे ही लोग हैं जो कि आपको दोखा देने के चकर में रहते हैं और फिर दोस्तों सब उनको आप पेशे देते हैं तो दोस्तों फिर कई दुनों के बात आप देखते हैं कि दोसुँ आप उनकी नजरों में बुरी बन चुकी हैं जे दोसुँ तो दोसुँ आपको अपने युनकाल में इन बातों का ध्यान रखना है कि पेसे से लेंदेन जल्दी आप ना करें ये दोसुँ आज के इस दौर में पेशा बहुत ही अच्छा है तो एक तरफ बहुत ही बुरा भी है जितना आप पहले बात करती है वही दोसरी और अगर हम किसी को पीषे देते हैं तो दोसरी हम चाहे कितना भी अच्छा कारी क्यों न करे हो हम उनकी नजरों में बुरे बन जाते हैं वोई हमसे नजरे चुराने लगते हैं जितना आप पहले बात करते थे दोसों पीचे आप बात करना कम कर देते हैं तो दोसों एशे जीवन की हालात हो जाती है तो दोसों आप इन बातों की यादर रखें अगर आप फिक्ति की यह कुछ गलत कारी करते हैं पेशे को लेंदेन में आप बिल्कुल ही ना पड़े तो दोसों इन बातों को आप अपने जुनकाल में ध्यान रखें कि दोसों ऐसे ही गलतियां होती है जो कि आपके जुनकाल में आप करते हैं और दोसों आगे चल कर वह गलती विशार रूप धारन करके आपके जुनकाल मे करने लगते हैं कि आपकी पर बिल्वी कंडाने कि रिखते। इसको पराने दोस्तों आपको बता दें कि जिन लोगों ने आपको उपर चल किया है उनको उपर आप अब अब भी सूथ डिल्कुल ना करें और दोस्तों आने वाली जूनκाज में जितना होश शके 살아 दोस्तों आपके जूनर्ग में प्लबधी पी इनसे पराप्त होगा तो ये दोसम बात करते हैं कि शत्रु को अपनी उनकाल से हमेशा के लिए मीटा देने के लिए आपको कौशी उपाय को और कौशी मंत्रों का जाप करना चाहिए दोसम सबसे पहले पहली आश मंत्र है शत्रों शत्रु से बचाने वाले संकट मोचन जय हनुमान जे दोस्टों आपको नित्ती दिन आपको भगवान हर्मान जी का इन मंत्रों का जाप करना है संकट मोचन जय हनुमान, किर्पा करो हे महाबली हनुमान जे दोस्टों यही मंत्र है जो कि आप शुबिक जुनकाल में शबिश शत्रों से आपको मुक्ति दिलाएगा जब आपके मन में आशाख हयाल आने लगे कि आपके ऊपर शमकट आने वाला है तो दोस्वों आपको इस मंत्रों का ज़ाप करना है शाधे साथ दोस्वों आप शभी को बता दी कि इस दुस्मल से चुड़कार पाने के लिए दोसों, आपको शृंधेब के शरणों में जाना होगा और शृंधेब के कुछ वज़तिऊं जिसे काली चीज़ों का दान करना है काली कुट्ते को आपके खाने के आतरी रोटी देनी है शत्रुघे कम होते हैं और शिवारण काल से सत्रुग घंट जाते है जे दोस्तों तो दोस्तों भगवान शिंदेभ का ** को आपर & देली करें शत्रू भी कम होंगे और शत्रू होwait नहीं हो गी तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आज के यह वीडियो आपको बहुत यह प्रशंद आया है तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नहीं है तो दोस्तों चैनल को भी शुब्सक्राइब कर लें धन्यवाद